अस्वेलाम अलेकूं मैं यूटीव फैमली कैसे हैं आप सब आई होब कि आप सब ठीक होंगे आज का रिव्यू जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने लगी हूं आप लोग भी टिक टॉक देखते होंगे और टिक टॉक पर जो एड आते हैं धराज के आप लोग अगर टिक आप लोगों के लिए तो आप लोगों के लिए और यूज नहीं किया होगा क्यूंकि आज मैं आप लोगों को इसको अपनी आइस पर लगा कर सेट करके आप लोगों को दिखाती हूं ठीक है यह इसके प्राइज है मेरे ख्याल से टू हंड़र्ड फिफ्टी शायद इसके प्राइज थे और जब यह शिपिंग बगारा डालके मुझे थ्री हंड़र्ड और कुछ उपर पैसे पड़े थे इसके देने ठीक है और जो इसके साथ चीज़े मिले थी वो है यह यह बड़ा सही है ठीक है इसका कलर इतना जबरदस्त है ना मुझे बड़ा पसंद आया था ठीक है तो अभी मैं इसको उपन कटी हूँ आप लोग कोई भी लेते हो ना कोई भी बाजार से खरीदते हो तो उसको पहले आप लोग ने फिल्टर वाले पानी से जो है ना एक द बाकी किसी को भी ऐसे लगाया ना तो यह होता है तो इसलिए आप लोगों को चाहिए कि फिल्टर वाले पानी में लैंस को डाल कर जो है इसका जो केमिकल लगा होता है उसको वाश कर लिया करें ठीक है तो यह मैंने लैंस ओपन कर लिया है मैंने फिल्टर का पानी भी ले ल लगाने से पहले ताके आप लोग बे फिकर हो जाओ कि इस पर कोई कच्रा नहीं है ठीक है तो यह लगाने के बाद मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं था लग रहा है इतनी इरिटेशन होने लगी थी मुझे लग रहा था इसमें कोई चीज है जो मेरी आंख में चुब रही है दूसरी में ऐसे ही आना शुरू होगे थे दूसरी आंख भी रोना शुरू होगी के बहन अभी मेरी भी बारी है और मेरे ख्याल से जितना रोना मुझे आ रहा था यहां पर मुझे टिक टॉक का सैड वीडियो रिकॉर्ड कर लेना चाहिए था सही है नहीं है तो मैंने इसक अंक में नहीं अभी लगाया और मुझे इसको मैंने बड़े गौर से देखा तो इसमें मुझे ना चोटा सा सुराख लग रहा था इस लेन्स में आप लोग लगा तो यह आप लोग से देखो शायद मैं कैमरे में दिखाने की कोशिश कर रही थी अगर गौर से देखो तो म मैंने सुची यह क्या है रहा है वर इतना कुछ हो जाने के बाद ना रोना दोने के बाद फिर भी मुझे लेंस लगाने की पढ़ी है मुझे नहीं पता क्यूंब यह यह उन्हीं अपना चाहिए और मैं इतनी पागल हुआ कि चीज के पढ़ जाऊ ना तो मुझे वह बड़ करती हूं उससे ही हो जाएगा तो यहां पर मैंने दूसरा इलैंस भी लगा लिया अपनी आइज में तो इसके वाद जो है मैंने तकरीबन पांस दस मिनट वेट किया कि मेरी आंखों से यह जो आंसों निकल रहे हैं वो रुक जाएं पर लेकिन नहीं यह बिल्कुल भी नहीं कोशिश करो यहां पर भी आपका लेंस वह एज़स्ट हो जाता है लेकिन मेरा तो बिल्कुल भी नहीं हो रहा था मेरे आंसों नहीं थे रुक रहे हैं तो मैंने सोचा कि अब मैं दफाई कर दो इसको तो मैंने इन लेंस को उतार के फोरन से वापिस से रख दिया क्योंकि य अगर एक दिन के लिए भी यूज हो रहे होते हैं तो यकिन करो मैं मेक अप का जो है एक वीडियो बना लेती यूट्यूब के लिए और उसको अपने चैनल पर अपलोड कर देती नहीं तो भी मुझे सबर आ जाता है वैसे सारे पैसे वेस्ट गए हैं लेकिन आप लोगों क अपने यहां जो हैं मेरे हिसाब से बड़ी हाड आंखों को सूट करते होंगे और मेरे जैसे नाजुक आंखों को यह बिल्कुल भी सूट नहीं किये ठीक है और किये ही नहीं क्योंकि इससे पहले भी मैंने जो हैं यूज होता है उन्में अच्छे लेंस मिल जाते हैं वरना यह मुझे कभी सूट किया ही नहीं थीक है इसके बाद जो मुझे एतना रोणा था न उसकी वज़ए सारा दिन मेरा सरदर्द होता रहा है थीक है अभी मैंilities रहे थी तो आपकुछ बहतर थी किया अगर इटनी आंखों में जो ती दर्द हो री थी मुझे इसके बाद थी कर कि उर्ण रिखिएना को जो हो इसको यूझ करना भाटे मैं भी रदाव करना तो यह भागाओ हूँ कि इसा था southwest एक और मुर्कु से रिखा नहीं तो हमाय। डिंना चाले अध्यजी ख्ली सावय। वियू भाटे में में आपस्टे शाप्सें लिई चाहिए है। गज झाल जो झाल जो झाल जो झाल झाल